हेलो नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। काफ़ी बच्चे का कमेंट था, काफ़ी बच्चे का डाउट था और काफ़ी बच्चे का इंतजार भी था। तो यहाँ पर देखिए mop up round का डेट जो है जारी कर दिया गया, willingness submit करने का डेट जो रखा गया है दस नौ दो हज़ार चौबीस रखा गया है, ठीक है। तो दस नौ से शुरू हो जाएगा आप लोग का willingness submit. तो आप लोग इस वीडियो को फुल वॉच कर लीजिए, इससे पहले भी हम वीडियो प्रोवाइड करा चुके हैं, फिर भी प्रोवाइड करा दे रहे हैं जिससे कि आप लोग सभी बच्चे को जानकारी मिल जाए प्रॉपर रूप से, ठीक है। तो चलिए वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। अगर चैनल पे पहली बार होंगे तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइएगा, क्योंकि पॉसिबल नहीं है सभी बच्चे से संपर्क कर पाना, इसलिए जो है आप लोग सब्सक्राइब करके रखेंगे तो जब भी वीडियो अपलोड होगा तो आपको सूचना मिल जाएगा, ठीक है। तो आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर जो है आठ तारीख को जो है आप लोग के लिए ये नोटिस जारी कर दिया गया आठ नौ दो हज़ार चौबीस को। अब जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कहाँ होगा, तो आई ए एस संघ भवन पटना हवाई अड्डा के निकट जो होगा आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, सभी बच्चे ध्यान रखिएगा, ठीक है। और कब से शुरू होगा तो देखिए इक्कीस नौ दो हज़ार चौबीस से जो है आप लोग का प्रारंभ हो जाएगा ऑफलाइन मॉपअप काउंसलिंग, ठीक है। और उसके बाद इंपॉर्टेंट डेट देख लीजिए, यहाँ पर जो मेंशन है डेट एंड टाइम सब कुछ दिया गया है, टाइम शेड्यूल। तो देखिए date of online willingness for attending mop up round counselling, तो दस तारीख से जो है आप लोग का willingness submit लेना शुरू हो जाएगा। तो आप लोग दस तारीख को ऑफिशियल वेबसाइट पे जा कर के willingness submit कर दीजिएगा। दस से पंद्रह तारीख के बीच में आप लोग को फाइनली कर देना है। उसके बाद आप लोग का प्रोग्राम कब पब्लिक किया जाएगा, तो अट्ठारह तारीख को जो है प्रोग्राम आप लोग का पब्लिक किया जाएगा। उसके बाद आप लोग का start date of offline counselling इक्कीस तारीख से शुरू हो जाएगा। तो ये हो गया आप लोग का मेन डेट, जिससे कि आप लोग को ध्यान में रखना है। हो सकता है इसमें संशोधन आगे पीछे हो सकता है, लेकिन आप लोग इस हिसाब से अभी चलेंगे, ठीक है। तो ये हो गया क्लियर। उसके बाद देखिए willingness submit कैसे करना है। ऑफिशियल वेबसाइट पर जब जाइएगा तो यहाँ पर आएगा एक विंडो खोल करके, ठीक है। तो देखिए होम पेज पे जाइएगा, उसके बाद willingness for I T I CAT mop up round offline counselling link activate होगा, तो उस पर जो है आपको जाना है, रोल नंबर एंड जन्मतिथि डाल करके सबमिट your willingness पे क्लिक कीजिएगा। और उसके बाद जो ऑप्शनल आईडी क्रिएट होगा उसमें नीचे में, तो उसको प्रिंट आउट करके रख लीजिएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में वही लेकर के आपको जाना पड़ेगा, ठीक है। ऑप्शनल आईडी क्रिएट हो जाएगा उसमें और ये रैंक कार्ड को लेकर के आपको जाना पड़ेगा। और देखिए यहाँ पर समझ लीजिए काफ़ी बच्चे का डाउट रहता है, ऑनलाइन willingness देने वाले अभ्यर्थी दिनांक अट्ठारह नौ दो हज़ार चौबीस को प्रकाशित किए जाएंगे आप लोग का जिला वाइज, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट वाइज देख सकते हैं, बुलाया जाएगा अब। तो आप लोग जो है आईएएस संघ भवन पटना हवाई अड्डा के निकट जो है उपस्थित होइएगा डिस्ट्रिक्ट वाइज जिस डेट को बुलाया जाएगा उस डेट को, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देख लीजिए, क्लियर कह दिया गया है, ठीक है। तो आप लोग इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, 10 से 15 तारीख के बीच में आप लोग को ज़रूर से ज़रूर कर देना है willingness submit. उसके बाद देखिए डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेगा, तो यहाँ पर जो है आपको लिखा हुआ है मैट्रिक या समकक्ष मूल प्रमाण पत्र, अंक प्रमाण पत्र और बंधिक प्रमाण पत्र, मूल जाति प्रमाण पत्र, मूल आवासीय प्रमाण पत्र, चरित्र प्रमाण पत्र, ठीक है। उसके बाद S M Q quota, E W S quota से आते होंगे तो उसका प्रमाण पत्र आपका लगेगा। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पर जो है आधार कार्ड का फोटो कॉपी लगेगा, छः गो फोटो लगेगा आप सभी का। उसके बाद ओरिजिनल आईटीआई का एडमिट कार्ड लगेगा, रैंक कार्ड लगेगा, ठीक है। और download part A part B form जो आप लोग फॉर्म अप्लाई करते समय डाउनलोड किए होंगे उसका कॉपी लगेगा। और उसके बाद जांच पर्ची का दो कॉपी लगेगा। तो जांच पर्ची का दो कॉपी आप लोग ज़रूर से ज़रूर घर से भी फिलअप करके जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बायोमेट्रिक फॉर्म का एक कॉपी, जांच पर्ची जो डाउनलोड कीजिएगा उसी में बायोमेट्रिक फॉर्म नीचे में रहता है, ठीक है। तो उसको ले जाना अनिवार्य रहता है। तो इतना जो है आप लोग को लगेगा। और जो भी छात्र ट्रेड चेंज करना चाहते हैं या कॉलेज चेंज करवाना चाहते होंगे तो उनके लिए देखिए यहाँ पर यदि उम्मीदवार किसी आईटीआई संस्थान में नामांकन हो चुका है तो नामांकन शुल्क जमा रसीद, ठीक है, शुल्क जमा करने की मूल रसीद हो गया, उसका वेरिफिकेशन स्लिप मिला होगा आप लोग को डॉक्यूमेंट वेरीफाई करके। उसके बाद क्या है तो संस्थान के प्राचार्य से आशय का प्रमाण पत्र, उम्मीदवार औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान का बोनाफाइड छात्र है, प्रूफ के लिए मांगा जाता है जो आपका डॉक्यूमेंट जमा है कौन से कॉलेज में, वहाँ से जो है सिग्नेचर करा के बोनाफाइड सर्टिफिकेट एक बनवा लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद उनके सभी मूल प्रमाण पत्र उन उस प्रौद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान में जो है कार्यालय में जमा है, इसके लिए मांगा जाता है, क्लियर। उसके बाद देखिए यहाँ पर यूआर के जो भी छात्र होंगे उनको एक बार चांस मिलेगा, ठीक है। इतना नोटिस को पढ़िएगा तो ध्यान में आ जाएगा। और जो कैटेगरी के छात्र होंगे उनको दो बार चांस मिलेगा, यूआर से भी जा सकते हैं और कैटेगरी से भी जाएंगे। तो हम बस यही कहेंगे जो यूआर में अगर जो डेट दिया जाता है उस डेट को ज़रूर से ज़रूर सभी छात्र अपना जो डेट दिया जाएगा चले जाइएगा, क्योंकि कैटेगरी दिन उस दिन सीट जो है कम बचेगा और उसमें जो है फिर वहाँ से वापस भी आना पड़ सकता है। अभी हम हिंट दे दिए हैं, बाद में मत कहिएगा जो सर आपने बताया नहीं था, ठीक है। तो इसलिए जो है आप लोग ध्यान दीजिएगा, अगर जो भी छात्र का ऑनलाइन willingness submit नहीं करेंगे तो फिर जो है काउंसलिंग के लिए अयोग्य मान लिए जाएंगे। इस चीज़ को आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। जिनका willingness submit छूटा इस बार तो समझिए इस बार जो है अब एडमिशन नहीं होगा आपका।
इसलिए आप लोग willingness submit ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा दस नौ से लेकर के पंद्रह नौ के बीच में, ठीक है। किसी भी दिन कुछ नहीं करना है, रोल नंबर डाल के डेट ऑफ बर्थ डाल करके सबमिट कर देना, उसका प्रिंट आउट एक निकाल लीजिएगा, बस हो गया, इतना काम कर दीजिएगा। उसके बाद अठारह तारीख को चेक कर लीजिएगा, लिस्ट में रोल नंबर आ जाएगा। आपका कितना भी रैंक है रोल नंबर ज़रूर से ज़रूर आएगा, यह हमारा गारंटी है, ठीक है। हाँ, एडमिशन होगा कि नहीं इसका निर्भर करता है सीट पे, जितना सीट खाली होगा उसको जो है फुल किया जाएगा, ठीक है। जितना सीट खाली होगा उसको फुल करके और उसके बाद एडमिशन जो है क्लोज हो जाएगा, यानी कि बंद हो जाएगा। इसलिए जो है आप लोग ध्यान में रखिएगा इस डेट को। और इक्कीस तारीख से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन शुरू होगा। डॉक्यूमेंट से रिलेटेड वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड है, उसको जा करके आप लोग विजिट करके देख लीजिएगा। शॉर्ट वीडियो, लॉन्ग वीडियो सभी वीडियो अपलोडेड है आपकी ज़रूरत के हिसाब से, ठीक है। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना ख्याल रखिएगा, अपने परिवार का भी ख्याल रखिएगा। आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।